गुदुमिनिंग दोस्तों, फोल वाइट टेबलेट किस कामाती इसके बारे में हम लोग बात करेंगे फोल वाइट टेबलेट की बात करें तो इसके अंदर होता है फोलीकेसविट फोलीकेसविट ये फोल वाइट टेबलेट 5 मिलीग्राम लिखा रहता है 5 mg चे मतलब किसमें folic acid 5 mg रहता है इसलिए ऐसी कोई condition जिसमें शरीर में folic acid की कमी हो जाएगी उस condition में ये folic acid deficiency या तो खाने में कमी के कारण हो जाए या तो demand बढ़ जाए जैसा कि pregnancy के समय होता है गरवास्ता के दवरान में अगर ये folic acid दी जाती है उससे जो बेबी के अंदर बर्थ डिफेक्ट होने की समभवना है वो कम हो जाती है folic acid को हम लोग vitamin B9 भी बोलते है water salval vitamin है और सरील में बहुत सारे तरह की ये काम करता जैसे कि blood cells को बनाना, brain या नर्व के function के लिए tissue growth के लिए और pregnancy के दवरान जो बच्चे का development होता है उसके लिए बड़ा ही important होता है इसलिए अगर किसी ने अपनी blood में जाच कराई और folic acid कम आ गया उस condition में ये folic acid दी जा सकती है folic acid सहीर में बढ़ जाए या तो गरवास्ता के दवरान या तो ऐसे लोगों में जिनमें homocysteine का level बढ़ा हुआ रहता है उन cases में भी ये कई बार रिख्बंड किया जाता है तो ये तो इस folic acid की बात करें तो normally इससे कोई खास side effect नहीं आते चुँकि ये एक तरह का vitamin है, water soluble है तो इसलिए कोई खास इससे side effect नहीं आते कुछ लोगों को ऐसा हो सकता है कि पेट भारी सा लगे या थोड़ी से gas ज़्यादा बन जाए या भूख न लगे इस तरह के हलके full के side effect आ सकते हैं normally इससे कोई खास side effect नहीं आते कीमत की बात करें तो ये Pfizer pharmaceutical द्वारा बेची जाती है और काफी सस्ती दवा है ये 67 रूपीज में 45 टैब्लेट मिल जाती मतलब 0.5 रूपए की एक गोली पड़ती है तो काफी ये सस्ती और अच्छी दवाई है अगर किसी को सिर्फ folic acid चाहिए हो तो folic acid आपके सिरीर में कम हो गया जाँच में पता चल गया है तब ये folic acid लीजा सकती है वैसे एक और टैब्लेट आती है folic acid आती है folic acid में क्या होता है folic acid के साथ दो और supplement या दो और vitamin आ जाते है methylcobalamin मतलब vitamin butyl और pyridoxin तो ये folic acid लीजा है तो ये folic acid क्या है और किसलियो दी जाती है समझ गया होंगी कैसे खाना है कितना खाना है तो normally इसको दिन में एक बार ही खाना रहता है और इसको आप खाना खाने के बाद पानी के साथ ले सकते हैं ऐसा आप 2-3 महीने तक लगातार भी खा सकते हैं या तब तक ले सकते हैं तक कि आपकी folic acid deficiency ना ठीक हो जाए गर्भा उस्था के दवरान अगर दी जा रही है तो नार्मनी ये शुरुआत के जो तीन महीने होते हैं तब तक दी जाती है और कुछ लोगों को पूरी pregnancy भी दी जा सकती है तो ये folic tablet के बारे में जानकारी हुई Thank you